Hello everyone, myself Pinky और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ Adda247 पर। आज हम एक बहुत ही बड़ा लैंडमार्क जजमेंट पढ़ने वाले हैं। ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो जैसा कि आप सब यहाँ पर देख सकते हो, Supreme Court uphold 10% EWS quota in three is to two verdict. मतलब सब सुप्रीम कोर्ट ने ईडब्ल्यूएस का जो 10% का कोटा है जो दिया गया था 2019 में, उसको जारी रखने के लिए बोला है। यहाँ पर ये मिंट का आर्टिकल भी देख सकते हैं जिन्होंने सेम चीज बोली है कि Supreme Court uphold 10% reservation for economically weaker section. अब यहाँ पर इस पूरे लेक्चर में हम क्या कुछ समझने वाले हैं। हम सबसे पहले शुरू करेंगे कि ये जजमेंट क्या है, किस बारे में ये जजमेंट है और ये एग्जैक्टली जजमेंट क्या कहता है। उसके बाद हम देखेंगे कि what is 103rd Constitutional Amendment Act, 103 जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट वो क्या कहता है, किस बारे में वो है। उसके बाद हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस पूरे रिजर्वेशन के लिए कौन-कौन एलिजिबल हैं, राइट। और उसके बाद हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल से कुछ चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ये एक्ट जो है, क्या ये अमेंडमेंट एक्ट वो वैलिड भी है या नहीं है, राइट। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं इस पूरे जजमेंट की वजह, जजमेंट के को पढ़ना हम शुरू करते हैं कि ये जजमेंट क्या कहता है। I am sure बहुत सारे बच्चों को अभी ये नहीं पता होगा कि ये जजमेंट की क्या हिस्ट्री रही है, कब से, अ, ये पूरा जो एक्ट है, पूरा जो बिल है, ये पूरी जो कहानी है आप बोल सकते हैं ये शुरू हुई। तो ये पूरी कहानी शुरू होती है 2019 से, जब लोकसभा में 103rd constitutional amendment bill pass हुआ। उसके अगले ही दिन राज्यसभा ने भी इस अमेंडमेंट बिल को पास कर दिया, ठीक है। फिर ये बिल गया प्रेसिडेंट सर के पास और उन्होंने भी इसको एसेंट दे दी। हम सबको पता है कि किसी भी एक्ट, किसी भी बिल को एक्ट बनने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, which is एक तो वो दोनों हाउसेस से पास होना चाहिए और फिर उसके बाद प्रेसिडेंट का एसेंट भी वहां पर उस बिल को मिलना चाहिए, तभी वो एक्ट कहलाया जाता है। तो ये सब 2019 में हो चुका था, बट इन सब के होने के बाद लोगों ने इसके खिलाफ अपील करना शुरू किया कि हमें ये पसंद नहीं आया, या फिर आप बोल सकते हैं ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड ही नहीं है पूरा बिल, राइट। अब इस चीज को सुनते हुए हमारे जो एक्स सीजेआई थे यू यू ललित, अभी तो हमको पता है कि हम, हमें नए सीजेआई मिल चुके हैं, कल ही उन्होंने ओथ ली है, D Y Chandrachud, right, very very famous, uh, personality. उन्होंने बहुत सारे केसेस लड़े हैं, बहुत सारे, uh, आप बोल सकते हो बहुत सारे फैसले सुनाए हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट्स दिए हैं। उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो के एस पुट्टास्वामी का जो केस था राइट टू प्रिवेसी के रिगार्डिंग, वो उन्हों-, उनके, uh, द्वारा you know दिया गया है। बट एनीवेज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो हमारे एक्स सीजेआई थे उन्होंने एक बैठक बिठाई कि ये जो सारे अपील आ रहे हैं इस बिल के अगेंस्ट उनकी हम सुनवाई करते हैं। और काफ़ी समय बीतता गया बीतता गया, फाइनली जो है उसकी सुनवाई हुई और जजमेंट आया कुछ दिनों पहले नवंबर में ही, जहां पर पांच जजेस की बेंच ने ये डिसाइड किया कि ये जो पूरा मैटर है या फिर ये जो पूरा बिल है ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। यहाँ पर भी अलग-अलग मत आए जजेस के, but three is to two की मेजॉरिटी से इस पूरे अमेंडमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड करार दे दिया गया। अब हम समझेंगे कि ये एग्जैक्टली हम किस RESERVATION की बात कर रहे हैं कि जो 10% RESERVATION को चालू रखा जाएगा, बरकरार रखा जाएगा, वो किसको मिलेगी एग्जैक्टली RESERVATION। तो वो RESERVATION बेसिकली अंडर या फिर आप बोल सकते हो जो जनरल कैटेगरी है, अनरिजर्व्ड कैटेगरी जो है, उसके लिए ये RESERVATION है, राइट। कहाँ पर? एडमिशंस और गवर्नमेंट जॉब्स में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पांच जजेस की बेंच ने ये पूरा फैसला सुनाया, जहां पर तीन जज थे जो इस पूरे पूरे बिल के या फिर पूरे इस वर्डिक्ट के फेवर में थे। उनमें से जो पहला जज, पहले जज हैं वो हैं जस्टिस दिनेश माहेश्वरी, उनके बाद justice Bela M Trivedi, justice J B Pardiwala. ये तीनों जज इस पूरे वर्डिक्ट को फेवर करते हैं। क्या फेवर करते हैं कि जो एक वन जीरो थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसमें 10% RESERVATION देने का जो प्रावधान है वो वैलिड है और वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन नहीं करता। ऑन दी अनदर हैंड ये दो जजेस हैं जिनमें हमारे एक्स सीजेआई भी इंक्लूडेड हैं, यू यू ललित जी, उन्होंने बोला कि ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन है और हम इसका विरोध करते हैं या फिर हम इससे असहमत हैं, डिसेंट में उन्होंने वोट दिया, राइट। चलिए अब जान लेते हैं, क्योंकि हम वन जीरो थर्ड अमेंडमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये अमेंडमेंट एक्चुअली क्या है। थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज में अगर हम समझ, समझने की कोशिश करें तो इस अमेंडमेंट एक्ट में ये लिखा हुआ है कि ये जो एक्ट है ये प्रोवाइड करता है RESERVATION किसको, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को, ठीक है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को किस कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी में, राइट। और इस एक्ट की वजह से ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये दो आर्टिकल्स भी ऐड हुए, which is article number 15 clause 6 और 16 क्लॉज 6, ठीक है। उसके साथ साथ ये बेसिकली जो एक्ट है वो ये भी कहता है कि ये जो RESERVATION हम प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर ये जो 10% का जो RESERVATION यहाँ पर हम प्रोवाइड कर रहे हैं ये उनके लिए है जो कि 50% के RESERVATION में ऑलरेडी इंक्लूडेड नहीं है। हम सबको पता है हमारे देश में 50% के RESERVATION कैप है, ठीक है, जो कि 1992 में डिसाइड हुई थी इंदिरा साहनी केस के टाइम पे, राइट। और उस कैटेगरी में जनरल कैटेगरी नहीं आती, ठीक है। तो उन 50% लोगों को अगर हम हटा दें तो बाकी के जो बचे हुए लोग हैं विच इज जनरल कैटेगरी, उसके लिए पूरा ये RESERVATION का प्रावधान है, ठीक है, ये पूरा आरक्षण का उनके लिए प्रावधान है, राइट। और उनमें भी जनरल में भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की हम बात कर रहे हैं, तो ये दो पॉइंट्स आप याद रखिए कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की बात हो रही है और जनरल कैटेगरी की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि दो जगहों पर, आई I mean mean, ये जो पूरा RESERVATION है, पूरा आरक्षण है, इस इस अमेंडमेंट में ये भी लिखा हुआ है कि this RESERVATION, इस RESERVATION को जो प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये वाला पॉइंट भी थोड़ा अलग है, आप याद रखें। अब क्योंकि हम इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की बात कर रहे हैं और मैं आपको बता रही हूँ कि जनरल कैटेगरी में भी, पूरी जनरल कैटेगरी को नहीं, जनरल कैटेगरी में भी जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको ही ये RESERVATION प्रोवाइड किया जाएगा। तो अब सवाल उठता है कि कौन से वो लोग हैं जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में फॉल करते हैं। तो जिन लोगों की यहाँ पर ये सालाना इनकम मैंने लिखी हुई है 8 लाख से कम है, या फिर किसी एक इंसान की या उसकी फैमिली की, जैसे भी, ठीक है, हिज और his family's income should be less than 8 lakh. और वो इनकम का सोर्स क्या-क्या हो सकता है, आपका एग्रीकल्चर हो सकता है, बिजनेस हो सकता है, या फिर कोई भी दूसरा प्रोफेशन हो सकता है। आगे बात कर लेते हैं कि क्या-क्या वो मैंडेटरी कंडीशंस हैं जो ईडब्ल्यूएस या फिर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में किसी को भी फॉल करवाती है। सबसे पहला, उस इंसान के पास जो कि ईडब्ल्यूएस क्लेम करता है, उस इंसान के पास 5 एकड़ की एग्रीकल्चरल लैंड से कम लैंड होनी चाहिए। A person under this category must have less than 5 एकड़ ऑफ एग्रीकल्चरल लैंड, ठीक है, 5 एकड़ से कम एग्रीकल्चरल लैंड होनी चाहिए इंसान के पास, ठीक है। उसका जो रेजिडेंशियल फ्लैट है शुड नॉट बी 200 स्क्वायर मीटर्स और मोर, 200 स्क्वायर मीटर या फिर इससे ज्यादा रेजिडेंशियल फ्लैट का एरिया नहीं होना चाहिए। और अगर इतना है भी, ठीक है, तो वो म्युनिसिपैलिटी में या नगर पालिका में नहीं फॉल करना चाहिए। तो ये कुछ मैंडेटरी कंडीशंस हैं जो आपको याद रखने हैं अगर ईडब्ल्यूएस की क्राइटेरिया आपको पता करनी है। अब इस पूरे मुद्दे के सबसे जरूरी पहलू की बात करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल लेंस से हम थोड़ा सा चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। और सबसे बड़ा यहाँ पर जो सवाल है, जो सुप्रीम कोर्ट के जो 5 जजेस हैं उन्होंने भी जब जजमेंट दिया तब उनके सामने भी ये 3 सबसे बड़े सवाल थे जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। पहला सवाल उनके सामने जो आया वो था 50% कोटा कैप का जो सवाल है। मैंने आप सभी को बताया कि अभी तक क्या प्रावधान है हमारे देश में कि RESERVATION जो है वो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को मिलेंगे और उसमें भी हमने एक कैपिंग लगाई हुई है, हमने एक लिमिट सेट करी हुई है कि 50% से ज़्यादा RESERVATION हम क्रॉस नहीं करवाएँगे। ये 1992 में डिसाइड हुआ था एक बहुत ही फेमस केस में, इंदिरा साहनी जजमेंट हम उसको फेमसली बोलते हैं, 1992 का ये जजमेंट है जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट का ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है जिन्होंने ये 10% RESERVATION डिसाइड किया, उनके सामने सबसे बड़ा सवाल ये था कि क्या हम ये 50% का उल्लंघन जो कर रहे हैं, 50% से जो हम आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि अब 10% और एक्स्ट्रा हमने RESERVATION दे दिया तो इन टोटल 60% RESERVATION अब बढ़ गया ना, पूरे देश में 60% RESERVATION हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उनके सामने यही सवाल था कि क्या ये 50% का जो हमने लिमिट सेट करी हुई है वो इस ये एक्स्ट्रा 10% उस लिमिट का उल्लंघन करता है कि नहीं।
दूसरा जो सवाल था वो ये था कि इकोनॉमिक क्राइटेरिया जो हमने सेट करके ये 10% RESERVATION दिया है जनरल कैटेगरी को, क्या ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन है या नहीं। तीसरा सवाल ये था कि जो हमने एस सी, एस टी और ओबीसी को एक्सक्लूड कर दिया है, मतलब बाहर कर दिया है इस पूरी RESERVATION से, क्या ये बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन है या नहीं, राइट। और इन तीनों ही सवालों के जवाब देते हुए जजेस ने अपने अपने मत रखे हैं, अपने अपने ओपिनियंस दिए हैं। अब हम उन ओपिनियंस को जान लेते हैं कि कौन से जज ने क्या बोला है इस चीज पे, राइट। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि तीन जजेस ऐसे थे जिन्होंने बोला है कि ये जो पूरा RESERVATION हमने दिया है ये बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन नहीं है। वो तीन जजेस के नाम हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। So they have said that it does not violate the basic structure of the constitution, इसीलिए ये जो 10% का RESERVATION है इसमें कोई गलत, गलत बात नहीं है या फिर ये हम प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम इन दो जजेस की बात करें, उन्होंने ये बोला है कि it is contradictory to the essence of equal opportunity. इसका मतलब ये है कि इन, इन दो जजेस का ये कहना है कि क्यों सिर्फ हम ये इकोनॉमिकली बैकवर्ड का जो बेसिस है ये सिर्फ हम जनरल कैटेगरी को ही दे, क्या एस सी, एस टी और ओबीसीज में इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस नहीं हो सकते, गरीब लोग नहीं हो सकते? तो हम इक्वालिटी का जो एसेंस है उसको यहाँ पर कहीं ना कहीं खो रहे हैं ये 10% RESERVATION सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी को देकर, राइट। ये इन दो जजेस का कहना था और इसीलिए ये इस पूरे जजमेंट के विरोध में थे या फिर इस पूरे जजमेंट से असहमत थे, ठीक है जी। अब प्रॉपर स्टेटमेंट्स अगर हम जानें तो, तो जस्टिस, अ, दिनेश माहेश्वरी जी जो कि फेवर में थे, उन्होंने ये बोला है EWS quota does not violate equality and basic structure of the constitution, ठीक है, एंड RESERVATION जो ईडब्ल्यूएस में है does not violate basic structure on account of 50% ceiling limit because ceiling limit is not inflexible. इसको, इसको पढ़ना ज़रूरी था क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स हैं जो सीधे जजेस ने बोली हैं, इसलिए मैंने आपके लिए रीड किया है, बट इनका मतलब मैं आपको समझा देती हूँ। जस्टिस माहेश्वरी ने ये बोला है कि जब हमने 1992 में ये डिसाइड किया था कि 50% की जो हम लिमिट लगा रहे हैं, ठीक है, RESERVATION के पर्सपेक्टिव से, तो हमने डिसाइड तो किया था, पर हमने ये नहीं डिसाइड किया था कि इस 50% के रूल को हम कभी भी चेंज नहीं कर सकते, राइट। तो इसीलिए ये जो हमने अब चेंज करा है या फिर 10% और ऐड करा है, इसमें कोई गलत बात नहीं है या फिर ये कॉन्स्टिट्यूशनली इनवैलिड नहीं है, राइट। आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ जस्टिस बेला एम त्रिवेदी ने ये बोला है कि सोशली और educationally backward class, classes form a separate categories, they can not be treated at par with unreserved category. Benefit under EWS can't be said to be discriminatory.
इनका ये कहना है कि सोशली और एजुकेशनली जो बैकवर्ड क्लासेस है, सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस है, वो एकदम ही अलग कैटेगरी है, उनको हम ईडब्ल्यूएस के साथ नहीं कंपेयर कर सकते, इसीलिए इस जजमेंट में कोई भी, कोई भी संवैधानिक या फिर आप बोल सकते हो कि ये प्रॉपर तरीके से वैलिड है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं जस्टिस रविंद्रन भट्ट की, जिन्होंने ये, जिन्होंने अपनी असहमति दिखाई है सीजेआई यूयू ललित के साथ, एक्स सीजेआई यूयू ललित के साथ। तो इन दोनों जजेस ने असहमति दिखाई है और इनका यही मानना है कि ये जो पूरा जजमेंट है ये इक्वालिटी के खिलाफ है। इक्वालिटी के खिलाफ किस तरीके से? क्योंकि यहाँ पर एस सी, एस टी और ओ बी सीज को एक्सक्लूड किया गया है। और अगेन मैं रिपीट करूंगी कि उनका यही मानना है कि क्या एस सी, एस टी और ओ बी सीज में इकोनॉमिकली वीकर पीपल नहीं होते क्या, गरीब नहीं होते क्या? तो आपने किस बेसिस पर S C, S T, O B Cs को अलग रख दिया और सिर्फ जनरल को यहाँ पर कंसिडर किया है इकोनॉमिक, एक इकोनॉमिक, uh, यू नो बेसिस पर RESERVATION देने के लिए, राइट? सो ये था पूरा एनालिसिस इस पूरे जजमेंट का। मैं आप सभी से ये सवाल पूछना चाहती हूँ कि आप, आपकी इस पर क्या राय है? क्या आपको लगता है कि ये RESERVATION सही है या फिर ये RESERVATION नहीं होना चाहिए? मुझे बहुत अच्छे से इस बात का इल्म है कि ये बहुत सारे लोगों के लिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही भावुक, बहुत ही इमोशनल टॉपिक है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जब आप अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स में लिखें तो थोड़ा डिसेंसी मेंटेन करें और, और मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ना चाहूँगी कि आप क्या सोचते हैं RESERVATION के बारे में, इक्वालिटी के बारे में, क्या है इक्वालिटी, अगर दोनों को सेम, अ, किस तरीके से लाया जा सकता है, RESERVATION के पूरे मुद्दे के बारे में आप क्या सोचते हैं। I will be happy to hear all of you. With this I would like to end this lecture right here. I'll keep coming up with such burning topics. Till then, stay tuned. Thank you so much.